Hello guys, आप सभी को हमारे चैनल Become Versed में स्वागत है। गाइस, आज हम लोग Photoshop 2022 ट्यूटोरियल के अंतर्गत किसी भी Image को Pencil Sketch में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो सीखेंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, लेफ्ट साइड में जो Image है वो किस तरह का है और राइट साइड में जो Image है वो किस तरह का है। ठीक है, इसको यहाँ से देखिए हम कट कर दे रहे हैं और इसको यहाँ से देखिए मैक्सिमाइज कर लेते हैं। ठीक है, इसके बाद देखिए यहाँ पे लेयर्स में आएंगे और बैकग्राउंड लेयर है, इसका एक डुप्लीकेट बना लेंगे। डुप्लीकेट बनाने के लिए Ctrl+J button press करेंगे तो इसका एक डुप्लीकेट बन जाएगा। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे देखिए एडजस्टमेंट में आएंगे और एडजस्टमेंट में यहाँ पे ह्यू सैचुरेशन में जाएंगे। ठीक है, और सैचुरेशन जो है इसको हम यहाँ से देखिए -100 कर देते हैं तो क्या होगा, ये ब्लैक एंड वाइट में कन्वर्ट हो जाएगा Image. ठीक है, इसके बाद लेयर्स में फिर से जाएंगे और ये जो लेयर 1 है इसको सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद Ctrl+I button press करके इसको हम इन्वर्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो देखिए ये Image किस तरह का हो गया है। ठीक है, इसके बाद हम यहाँ पे ब्लेंड मोड में आते हैं, ये नॉर्मल अभी है, इसको हम यहाँ से कलर डॉज कर लेते हैं। ठीक है, तो देखिए ये पूरी तरह से वाइट हो गया है। ठीक है, इसके बाद हम यहाँ पे फिल्टर मेनू में आएंगे और ब्लर में जाएंगे, गॉसियन ब्लर में जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे अभी इसका जो रेडियस है अभी 101.4 पिक्सल्स है। ठीक है, आप अपने ज़रूरत के अनुसार रख सकते हैं। ठीक है, वो आपके Image के रेजोल्यूशन पे डिपेंड करेगा कि कितना पे आपको बेटर दिखेगा। ठीक है, तो Image का जैसा रेजोल्यूशन रहेगा उस तरह से रेडियस रखना है। तो यहाँ पे देखिए हम देखिए 115 रखते हैं, 115.8 पिक्सल्स रखते हैं और यहाँ से ओके कर देंगे। अब देखिए ये जो यहाँ पे जो इफेक्ट दिए हैं ये भी काफ़ी ब्राइट है। ठीक है, तो यहाँ पे फिर से एडजस्टमेंट में आएंगे, लेवल्स में जाएंगे। ठीक है, और इसका यहाँ से देखिए ब्राइटनेस थोड़ा सा कम कर लेते हैं इस तरह से। ठीक है, इतना कर लिए। फिर से लेयर्स में जाएंगे और इसके बाद हम यहाँ पे फिर से एडजस्टमेंट में आते हैं और ब्राइटनेस या कॉन्ट्रास्ट पे आएंगे। ठीक है, ब्राइटनेस को देखिए यहाँ से हम कम कर लेते हैं, इसको हम -19 रखते हैं और कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, 16 रखते हैं। ठीक है, उसके बाद फिर से लेयर्स में आएंगे और जितना भी इफेक्ट दिए हैं, सबसे ऊपर में जो इफेक्ट दिए हैं ह्यू सैचुरेशन जो है उसको ऊपर वाले को सिलेक्ट करेंगे और Ctrl Alt Shift plus E button press करेंगे, जिससे क्या होगा इसका एक स्नैपशॉट बन जाएगा। यहाँ पे इस तरह से देखिए यहाँ पे स्नैपशॉट आ गया लेयर्स 2 करके। इसके बाद यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद इसको हम स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट, इस पर क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे इस तरह से स्क्वायर टाइप का यहाँ पे बॉक्स बन गया है। ठीक है, इसके बाद हम फिर से मेनू बार में आएंगे, फिल्टर मेनू में। उसके बाद यहाँ पे नॉइस में जाएंगे, एड नॉइस पे क्लिक करेंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए बाय डिफॉल्ट इसका अमाउंट -16.32% है। ठीक है, इसको थोड़ा सा कम कर लेते हैं, 12.98 रखते हैं और यहाँ से ओके कर देते हैं। ठीक है, उसके बाद फिर से फिल्टर मेनू में आएंगे, शार्पन पे जाएंगे, स्मार्ट शार्पन है, इसको सिलेक्ट करेंगे। ठीक है, और स्मार्ट शार्पन में यहाँ पे देखिए अभी 100% अभी है, तो यहाँ पे जो माइनस का साइन है इसको यहाँ से क्लिक करते हैं, इस पर लेफ्ट क्लिक, ये देखिए Image छोटा हो जाएगा इस तरह से। देखिए इसका अमाउंट हम 97% रखे हैं, ठीक है। रेडियस 3.6 पिक्सल्स और रेडियस नॉइस 50%, ठीक है। और यहाँ से हम ओके कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेस होने में समय लगेगा। तो देखिए इसमें हम शार्पन इफेक्ट दे दिए। इसके बाद हम फिर से Alt Control Shift plus E button press करके इसका एक स्नैपशॉट फिर से ले लेते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे लेयर 3 पे क्लिक रखते हैं। उसके बाद फिर से फिल्टर मेनू में आएंगे, फिल्टर गैलरी में जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखिए इस तरह से डायलॉग बॉक्स खुलेगा और ये देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है पोस्टर एजेस, ठीक है, इस पर क्लिक कर रखेंगे। और यहाँ पे देखिए ये भी अभी 100% है, तो इसको यहाँ से देखिए कम कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ से हम देखिए तो यहाँ पे देखिए एज थिकनेस है, इसको हम 1 रखते हैं, एज इंटेंसिटी है उसको 8 रखते हैं और पोस्टराइजेशन है उसको 0 रखते हैं, ठीक है। और यहाँ से ओके कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह से इफेक्ट आ गया, बट इसका फेस पे जो आ गया है ये ऑड लग रहा है। तो इसके लिए हम यहाँ पे देखिए लेयर 3 पे क्लिक रख के यहाँ से देखिए मास्क पे एड लेयर मास्क है, इस पर लेफ्ट क्लिक करते हैं एक बार, ठीक है। तो देखिए यहाँ से व्हाइट कलर का इस तरह से बॉक्स आ जाएगा। इसके बाद हम टूल बार में आएंगे और ब्रश टूल को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। ब्रश टूल को सिलेक्ट करने के बाद इसका साइज देखिए हम अपनी ज़रूरत के अनुसार रखेंगे। अभी बहुत बड़ा है तो इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए हार्डनेस है, इसको हम कम कर लेते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए जो फोरग्राउंड कलर है इसको हम ब्लैक रखेंगे, ठीक है। और बैकग्राउंड कलर जो है उसको वाइट। और उसके बाद यहाँ पे देखिए फेस पे हम इस तरह से चला देंगे। ध्यान रखें फ्रेंड्स, यहाँ पे इसके आँख पे नहीं चलाएंगे, ठीक है। इसके आँख के बाहर जितना भी फेस का या बॉडी का पार्ट है सब पे चलाएंगे और इसके हेयर पे नहीं चलाएंगे, ठीक है। ठीक है फ्रेंड्स, इतना करने के बाद गाइस हम फिर से लेयर्स में आएंगे और सबसे ऊपर जो लेयर थर्ड है उसको हम सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखिए इसका ब्लेंड मोड हम यहाँ से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे डार्कन में जाके देखते हैं, ठीक है। यहाँ से देखिए मल्टीप्लाई में ज़्यादा बेटर लग रहा है तो हम मल्टीप्लाई यहाँ से कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए इसके हेयर पे क्या बदलाव आया है। तो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा आपको ब्लैक टाइप का दिख रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या करते हैं, इसका ओपेसिटी हम थोड़ा सा कम कर लेते हैं, ठीक है, 80 के आसपास रखते हैं। तो इस तरह से देखिए स्केच इफेक्ट हम दे दिए हैं, ठीक है। तो इसको हम बिफोर आफ्टर करके एक बार दिखा दे रहे हैं। तो यहाँ से देखिए control plus alt button press करके ये जो बैकग्राउंड लेयर है इसके विजिबिलिटी पे एक बार लेफ्ट क्लिक करेंगे, देखिए बिफोर आफ्टर, ठीक है। तो आशा करता हूँ गाइज आप लोग सीख गए होंगे। मिलते हैं अगले ट्यूटोरियल में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।